जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेस करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से एक मैसेज लगातार वायरल हो रहा है कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का री एग्जाम 10 अगस्त और 11 अगस्त को आयोजित किया जाएगा। तो इस वायरल मैसेज को लेकर भर्ती बोर्ड ने स्पष्ट किया है कि मैसेज भ्रामक है। तो आइए समझते हैं कि भर्ती बोर्ड ने क्या बताया। देखिए, Uttar Pradesh police recruitment and promotion board UPP RPB, इसके वेबसाइट से एक सूचना या फिर नोटिफिकेशन जारी हुए। नोटिफिकेशन में साफ-साफ कहा गया कि सोशल मीडिया में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के पुराने पत्र को एडिट करके, देखिए जो पुराना लेटर था उसी को एडिट किया गया। आरक्षी भर्ती की परीक्षा, अ, 2024 के 10 और 11 अगस्त को आयोजित कराए जाने संबंधी सूचना भ्रामक है। मतलब ये जो मैसेज दिया गया भ्रामक है, जो पुराना लेटर था उसी को एडिट किया गया। भर्ती बोर्ड द्वारा ऐसी कोई सूचना जारी नहीं की गई है। परीक्षा से संबंधित कोई भी सूचना बोर्ड की वेबसाइट और अधिकृत ट्विटर हैंडल पर ही प्रदर्शित की जाएगी। इस प्रकार की भ्रामक अफवाह फैलाने के संबंध में आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही। मतलब जिसने भी ये भ्रामक सूचना फैलाया है उसके ऊपर कार्रवाई भी की जा रही है। और आगे भर्ती बोर्ड ने क्या कहा है, देखिए यूपी में सिपाही भर्ती परीक्षा की नई तारीख का नोटिस फिर से हुआ वायरल, भर्ती बोर्ड ने बताया फर्जी। उत्तर प्रदेश में सिपाही भर्ती की परीक्षा की नई तारीख का एक नोटिस सोशल मीडिया पर फिर से वायरल हुआ है। इसे लेकर यूपी पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड यूपीपी आरपीबी ने बताया पुराने पत्र को एडिट करके सिपाही भर्ती 2023 की परीक्षा की जो तारीख है 10 और 11 अगस्त कराए जाने की यहाँ पर देखिए सूचना भ्रामक है, ऐसी कोई भी सूचना जारी नहीं की गई। तो खैर ये मतलब भ्रामक है ये तो स्पष्ट हो गया है। लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ और समझना चाहिए कि जब भी एग्जाम डेट जारी होगा, है ना, एग्जाम डेट जारी होने के बाद ना ये आपको ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाला है। मैक्सिमम 20 से लेकर के 25 दिन या फिर एक महीने का टाइम मिलेगा। तो 20-25 दिन या एक महीने में ना आप बेहतर प्रिपरेशन नहीं कर सकते। अगर आपको पुलिस कांस्टेबल की प्रिपरेशन करनी है ढंग से तो आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कीजिएगा Gyan sir education application, Gyan sir education, ये एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिएगा और इस एप्लीकेशन में आपको मात्र सौ रुपये में, सिर्फ सौ रुपये में आपको लेटेस्ट पैटर्न और सिलेबस के अनुसार पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा सिलेक्शन वाला, और पचास रुपये में आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा। और इसमें आपको कोड अप्लाई करना है Gyan sir, जब आप ये कोड अप्लाई करेंगे तो डिस्काउंट के साथ ही ऑफर आपको देखने के लिए मिलेगा।
और एक चीज़ लेकर और एकदम निश्चिंत रहिएगा कि अगर कभी भी एग्ज़ाम से रिलेटेड जेन्युइन डेट जारी होता है तो study for civil services सबसे पहले आपको डेट की जानकारी देगा। आपको भ्रामक चीज़ों में नहीं फंसना है, आपको किसी के बहकावे में नहीं आना है, सिर्फ Gyan sir एजुकेशन को इंस्टॉल करके अपनी तैयारी करनी है।